नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव एडुसैट लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, हमारी विशेष श्रृंखला Hindi कथा साहित्य में महिला कथाकारों का योगदान, इस श्रृंखला के अंतर्गत हमने अपने पिछले सेशन में Krishna Sobti पर विशेष रूप से चर्चा की थी। हमने कृष्णा जी की रचनाएं हैं उन पर भी चर्चा की थी और बताना चाहेंगे कि आज भी हम Krishna Sobti जी पर ही सेशन आयोजित कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आज के इस सेशन से भी आप लाभान्वित होंगे। बताना चाहेंगे आज एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर रुचिरा और Dr. Ruchira Dhingra associate professor हैं शिवाजी कॉलेज के Hindi विभाग में। तो आइए इनका तहे दिल से स्वागत करते हैं और इनके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं Krishna Sobti जी के बारे में। तो Dr. Ruchira Dhingra, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार मित्रों, पिछले व्याख्यान में हमने Krishna Sobti के व्यक्तित्व और उनकी कुछ रचनाओं यारों के यार, तीन पहाड़ और समय सरगम के बारे में हम अब बात करेंगे। और इससे पूर्व हमने यारों के यार, तीन पहाड़, ए लड़की, बादलों के घेरे आदि के बारे में विस्तृत रूप से बातचीत की थी। Krishna Sobti जिस प्रकार के व्यक्तित्व की धनी हैं या जिस प्रकार की विचारधारा को रखती हैं, उसके अनुकूल ही उन्होंने साहित्य सृजित किया है। समय सरगम वृद्धों के जीवन पर आधारित उनका बहुचर्चित उपन्यास है। इसमें उन्होंने वृद्धों के जीवन के संघर्ष और चुपचाप अंदर दरवाजे से दस्तक देती आती मृत्यु को अपना विषय बनाया है। अपने जीवन में हम मृत्यु से बहुत अधिक भयभीत होते हैं, किंतु कृष्णा जी का ये मानना है कि मृत्यु भी हमारे जीवन का एक अनिवार्य और अटल सत्य है, जिससे घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। उन्होंने अपने इस उपन्यास में अपने जीवन दर्शन को, जिसमें उन्होंने सुख, दुख, राग, विराग, हास, परिहास के साथ-साथ जीवन की सार्थकता और निरर्थकता के विषय में भी सामाजिक और दार्शनिक ढंग से अपने विचारों को अभिव्यक्त करने का प्रयास किया है। इस उपन्यास में आरण्या और ईशान के माध्यम से उन्होंने वृद्धों के जीवन पर प्रकाश डाला है। ये दोनों ही पात्र एक दूसरे के पड़ोसी हैं। वैचारिक दृष्टि से अगर हम देखें तो इनमें हमें भिन्नता दिखाई देती है।
किंतु क्योंकि परिवार में इनकी स्थिति लगभग एक सी है, एक सी आयु है, इसलिए ये एक दूसरे की समस्याओं को, कठिनाइयों को समझते हैं और एक दूसरे की मदद करने की भरसक कोशिश भी करते हैं। महानगरों में एक अजीब सी संस्कृति जन्म ले रही है, जहां पहले संयुक्त परिवार में लोग एक दूसरे के सुख दुख से अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करते थे, वहीं आज एकल परिवारों ने अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया है। इसलिए हम केवल अपने आप को अपने पति या पत्नी या अपने बच्चों तक ही सीमित रखकर देखने के अभ्यासी हो गए हैं। इससे क्या हुआ कि हम लोग अपने परिवार के जो अन्य लोग हैं, माता पिता, सास ससुर, चाचा चाची इत्यादि से हम लगभग कट से गए हैं। ना हम उनके जीवन में देखने की कोशिश करते हैं और ना हम चाहते हैं कि कोई हमारे जीवन के अंदर ही झांके। और ऐसे वातावरण में वृद्ध व्यक्ति जिसने अपना संपूर्ण जीवन उस परिवार के लिए होम कर दिया था, वो अपने आप को निरंतर उपेक्षित समझने लगता है। आरण्या ईशान को समझाते हुए एक स्थल पर कहती हैं, पारिवारिक निष्ठा से जी हुई पुरानी भावगठरी बेमानी हो चुकी है, शायद इसीलिए आपका पारिवारिक तानपुरा खामोश है। परिवार की सुगंध इतनी भी नहीं सधती कि संगीत की लय ताल की तरह हर क्षण दिल तक पहुंचती रहे। संगीत में सभी स्वर यदि एक क्रम से ना लगें या जिस क्रम में उन्हें बैठना चाहिए उस क्रम में ना बैठकर हम सा की जगह मा या मा की जगह धा का उपयोग करने लगें तो संपूर्ण राग रागनी का सौंदर्य नष्ट हो जाता है। चाहे सरगम वही है, किंतु उसको एक क्रम में होना ज़रूरी है। उसी तरह से परिवार में हर व्यक्ति का अपना एक निश्चित स्थान होता है <clears throat> और वो चाहता है कि उसे उतना ही आदर, उतना ही स्नेह, उतना ही प्यार परिवार के अन्य व्यक्तियों से भी लगातार मिलता रहे। बाहर वालों की तुलना में जब व्यक्ति को अपने घर वालों से ही उपेक्षा, उल्हाना की स्थिति का सामना करना पड़ता है तो वो अंदर ही अंदर और अकेला और घुटन से भरा हुआ महसूस करने लगता है। उपन्यास की नायिका आरण्या अपने इस अकेलेपन से समझौता कर लेती हैं और वो ये मानने लगती हैं कि यदि हमने जीवन के सुख को उसकी पूरी शिद्दत के साथ जिया है तो दुख भी हमें उतनी ही खुशी, उतनी ही मुस्कान के साथ आलिंगन करना चाहिए।
वो किसी की परवाह नहीं करती और अपने जीवन में वो जो चाहें वो करने की कोशिश करती हैं और इस तरह से वो अपने अकेलेपन को, अपने बुढ़ापे को भी पूरी ईमानदारी के साथ जीना चाहती हैं। उनकी तुलना में ईशान अपने जीवन के अकेलेपन के साथ समझौता नहीं कर पाते और वो कभी अपनी दो बेटियों के बारे में सोचने लगते हैं, कभी असमय मृत्यु को प्राप्त अपने पुत्र और पत्नी के विषय में चिंता करने लगते हैं और कभी अपनी पत्नी लक्ष्मी की सहयोगिनी कामिनी, जिससे उनका अपनी पत्नी के निधन के बाद एक आत्मीय संबंध जुड़ जाता है, उसके विषय में बातें सोचने लगते हैं, चिंता करने लगते हैं। यहाँ पाठकों के मन में एक सवाल स्वाभाविक रूप से उभर कर आता है कि क्या जो पत्नी अपने पति की मृत्यु के उपरांत उसकी यादों के सहारे और अपने परिवार के कर्तव्यों को निभाते हुए अपने जीवन को अंतिम सांसों तक जी लेती है, तो क्या ऐसा पुरुष करने में असमर्थ रहता है? क्या उसे निरंतर अपनी अंतिम सांस तक किसी स्त्री के सामीप्य की आवश्यकता होती है? क्या वो उस पत्नी को भूलने में इतनी आसानी से कैसे भूल जाता है जिसने उसके परिवार को, उसको अपने जीवन में एक महत्वपूर्ण स्थान दिया होता है? ईशान अपनी पत्नी के पूर्ण समर्पण को उसकी मृत्यु के बाद एकदम भूल सा जाते हैं और उनकी मित्र कामनी के साथ एक संबंध स्थापित करने का प्रयास करते हैं और ऐसा करते हुए उन्हें कोई अनुचित भी नहीं लगता। कामनी के बारे में उनका मानना है कि कामनी सुंदर है, फुर्तीली है और सबका मन आसानी से मोह लेने में भी सक्षम है, किंतु परिस्थितियाँ उन दोनों को मिला नहीं पाती और कुछ सामाजिक उत्तरदायित्वों के कारण, कुछ पारिवारिक दायित्वों के कारण वो दोनों एक नहीं हो पाते। ईशान ये भी जानते हैं कि इस उम्र के पड़ाव पर आकर उनकी कुछ जिम्मेदारियां हैं जिनसे वो पीछे नहीं हट सकते। कामनी के विषय में उनका ये भी मानना है कि अपनी युवावस्था में जो कामनी हमेशा फुर्तीली थी, सब चीज़ों को आगे बढ़कर काम करती थी, वो उम्र के इस पड़ाव पर आकर अपने आप को अकेला अनुभव करने लगती है। इतना ही नहीं, अब तक उसने जो धन संचित किया था उसके भाई भाभी की नज़र उस धन पर होती है और वो साम दाम दंड भेद से उस धन को प्राप्त करने का कोई भी मौका हाथ से चूकना नहीं चाहते। इतना ही नहीं, जब कामनी बीमार रहने लगती है तो जो डॉक्टर उसको दवा देने आता है वो उसको नींद की गोलियां दे देता है, या ऐसा भी हो सकता है कि उसे धीमा जहर दे दिया जा रहा हो, जिससे वह अधिकांश समय तक अचेत बेसुध सोई रहती है। इस उपन्यास में चाहे हम कामनी को देखें, ईशान को देखें या फिर अरण्या के विषय में ही सोचें, सभी अकेलेपन के शिकार हैं। अपने अपने जीवन को जीने के उपरांत उम्र के इस पड़ाव पर आकर वो अकेलापन अनुभव कर रहे हैं। यही नहीं, उपन्यास के अन्य पात्र जिसमें प्रभु दयाल, कलावती, भगत सिंह इत्यादि हैं, ये भी अपने समय के बचे हुए क्षणों को अकेलेपन के साथ जीने के लिए विवश हैं और कथा का विकास करते हैं। Krishna Sobti इस अकेलेपन को बुरा नहीं मानती। उनका मानना है ये अकेलापन अपने आप में बहुत अधिक खूबसूरत है, क्योंकि जब तक हम किसी के साथ होते हैं हम अपने बारे में नहीं सोचते। जब हम अकेले होते हैं तो हमें ये मौका मिलता है, वो समय मिलता है जब हम अपना आत्मविश्लेषण करते हैं, अपने बारे में जानते हैं और अपने गुणों को विकसित करने की कोशिश कर सकते हैं। उनका ये मानना है, अकेले रहते रहते जान लेंगी कि यह स्थिति भी कम अच्छी नहीं। अकेले होने पर आप अपने से दूर नहीं होते, अपने में खोजते हैं उन संभावनाओं को जो मूल्यवान हैं। आप अपने और नज़दीक होते चलते हैं और यही अपने आप और नज़दीक होना वस्तुतः अपने जीवन की, अपने व्यक्तित्व की पड़ताल है, जिसे हर मनुष्य को अपने जीवन में करना ज़रूरी है। समय सरगम इस प्रकार से अकेलेपन की कृति नहीं है, वो जीवन के उल्लास की कृति है। और इसमें लेखिका ने ये बताने की कोशिश की है कि यदि हमने अपनी युवावस्था को उमंग के साथ, अच्छे अच्छे सपनों के साथ व्यतीत किया है, तो जीवन की इस ढलती सांझ को भी हमें उतने ही उत्साह के साथ अपना बाहें फैलाकर उसको अपना आलिंगन देना चाहिए, उसका स्वागत करना चाहिए। कथा में एक साथ कई समय हमें उपस्थित नजर आते हैं। बेटों का समय जो पुरानी पीढ़ी को अपने से बहुत पिछड़ा हुआ मानता है, आगे बढ़ना चाहता है, उसकी आंखों में अलग रोशनी है, अलग सपने हैं। और एक पुरानी पीढ़ी का समय जो उनके साथ तादाद में नहीं मिला सकता, कदम से कदम नहीं मिला सकता, और इसलिए उसे लगता है कि ये पुरानी पीढ़ी जो है, नई पीढ़ी हमारे साथ बदतमीज़ी कर रही है, हमें अकेला छोड़ रही है या हमें समय नहीं देती, जबकि दोनों ही समय, चाहे वो पुरानी पीढ़ी का क्या समय हो, चाहे वो आज की पीढ़ी का समय हो, अपनी अपनी दृष्टि से सही हैं, अपनी अपनी दृष्टि से मूल्यवान हैं। कारण केवल एक है कि दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर चलने की बात नहीं सोचते। कथा के अंत में लेखिका जीवन का पूरा दर्शन एक तरह से खोलकर अपने पाठकों के सामने उपस्थित कर देती हैं। उनके अनुसार उम्र केवल वर्षों की संख्या मात्र है। मनुष्य एक समय सरगम रचता है। इस समय सरगम के इस उपन्यास में सात स्वर हैं। ईशान, आरण्या, कामिनी, प्रभुदयाल, कलावती, अपराजिता और पंडित जी। शेष पात्र केवल ध्वनियाँ हैं जो हमारे जीवन में को विकसित करने में हमारा सहयोग देती हैं, हमें प्रगति के मार्ग पर आगे लेकर चलती हैं। मनुष्य अपने जीवन में बचपन से यौवनावस्था, यौवनावस्था से वृद्धावस्था और वृद्धावस्था के उपरांत उस परम तत्व में विलीन होते हुए अपने जीवन की सरगम को सुंदर ढंग से बजाने का प्रयास करता है। और यही इस उपन्यास की मूल संवेदना है, उद्देश्य है कि हमें इस बात को भूलना नहीं चाहिए। Krishna Sobti का एक अन्य उपन्यास जैनी मेहरबान सिंह 2007 में प्रकाशित हुआ था। दो रात और एक दिन में रचित यह उपन्यास मेहरबान सिंह चलचित्र आख्यान है, जिसमें लेखिका ने दो प्रेमियों के बारे में अपने पाठकों को बताया है जिनके परिवारों में आपसी दुश्मनी थी और इस प्रकार इस दुश्मनी के होते हुए वो अपने जीवन को आगे नहीं बढ़ा पाए, विवाह में अपने प्रेम को परिणत नहीं कर पाए। मेहरबान सिंह और साहिबा दोनों को अपने प्रेम को एक तरह से भूलना पड़ता है। मेहरबान सिंह नहीं चाहते कि दोनों परिवारों की दुश्मनी इतनी बढ़ जाए कि वो एक दूसरे की के जान लेने की बात सोचने लगें, इसलिए वो विदेश चले जाते हैं। विदेश में जाकर वो लिज़ा नाम की एक नायिका है, उससे वो प्रेम करने लगते हैं और उसमें वो साहिबा की छवि को ढूँढने लगते हैं और कुछ हद तक वो अपने इस प्रयास में सफल भी हो जाते हैं। मेहरबान सिंह और लिज़ा की बेटी जैनी है, जो भारत में अपने भ्रमण के दौरान यहाँ की सादगी, यहाँ की संस्कृति, सभ्यता लोगों के मनोभावों से इस हद तक प्रभावित होती है कि वो यहीं पर बसने का निर्णय ले लेती है। यहाँ उसकी मुलाकात जोरावर से होती है। दोनों के बीच आकर्षण और फिर प्रेम उत्पन्न होता है। दोनों के परिवार, जो मेहरबान सिंह और साहिबा के वस्तुतः परिवार हैं, इस प्रेम को अपनी स्वीकृति दे देते हैं। दोनों के विवाह के पश्चात पुरानी पीढ़ियों का चला आ रहा जो दुश्मनी का व्यवहार था वो खत्म हो जाता है और दोनों खुले हाथों से जैनी और जोरावर के विवाह को अपनी स्वीकृति ही नहीं देते, बड़े लोग उनको अपना आशीर्वाद भी देते हैं। जैनी जब भारत आती है तो वो अपने पिता द्वारा सुनी गई एक कविता और अपनी दोस्त द्वारा उसको स्वरबद्ध की हुई जो उसकी रचना है उसको गाती है। यह गाना किंचित लंबा है, किंतु अपनी लंबाई के उपरांत भी ये पूरी की पूरी भारतीयता को अपने में समेटा हुआ हमें नज़र आता है। एक एक शब्द का कि ये जो गीत है ये पाठकों पर अपना अद्भुत प्रभाव अंकित करने में सक्षम है। ये गीत इस प्रकार है: हर दिल एक सूरज है, हर देही एक धरती। और इस प्रकार से उन्होंने ये माना कि भारतीय परिवेश में हर व्यक्ति के अंदर भारतीयता अंदर तक कूट कूट तक भरी हुई है। यहाँ पर आप किसी को भी देख लीजिए, सब में हम देखें तो प्रेम, सद्भाव, त्याग, सेवा, सहिष्णुता की भावना हमें दिखाई देगी। ऊपर से हम चाहें कितने भी कठोर क्यों ना नज़र आते हों, किंतु अंदर से हर व्यक्ति, चाहे वो सिख है, मुसलमान है, हिंदू है, कोई भी जाति का क्यों ना हो, वो अंदर से उन्हीं भावनाओं से भरा हुआ है जिस भावना से दूसरा व्यक्ति है। गांव में फैली हुई दुश्मनी के बीच जैनी का भारत आना, मोहब्बत की खातिर अपने आप को बदलना, जोरावर से शादी करना, मानो इस छोटे से कदम से वह दो परिवारों के बीच में जो दुश्मनी फैली है, जो एक दूसरे को मारने की, एक दूसरे को नीचा दिखाने की जो भावना है, उसको ख़त्म करने का महत्व कार्य करती है। कृष्णा जी ने अपनी सभी रचनाओं में, चाहे वो ज़िंदगी नामा हो, डार से बिछड़ी हो, मित्रों मरजानी हो, ए लड़की हो, आप उनकी किसी भी रचना को देख लीजिए, उसमें उन्होंने पंजाब की मस्ती, हलचल, वहाँ का जो एक खिलंदड़ापन है या जो त्योहारों की जो संस्कृति है, उसको उन्होंने बहुत सुंदर ढंग से अंकित किया है। जैनी मेहरबान सिंह में भी हमें पंजाब की रंग बिरंगी संस्कृति देखने को मिलती है।
मित्रों मरजानी उपन्यास लगभग 18,000 शब्दों वाला उपन्यास है। ये पहले लंबी कहानी के रूप में प्रकाशित हुआ था, किंतु सन उन्नीस सौ सैंसठ में यह उपन्यास का कलेवर लेकर अपने पाठकों के सामने आया। इस रचना से पूर्व संभवतः किसी भी महिला रचनाकार ने स्त्री की काम भावना को लेकर और एक अलग तरीके की शब्दावली को लेकर, जिससे समाज यथोचित और यथा प्रयास बचता है, ऐसी शब्दावली को लेकर किसी भी महिला रचनाकार ने लिखने का दुस्साहस नहीं किया था। मित्रों मरजानी पर कई आलोचकों ने, लेखकों ने अपना विरोध भी अंकित किया है, किंतु कृष्णा जी को ये लगा कि जिस कथा वस्तु को लेकर, जिस बात को लेकर उन्होंने इस उपन्यास का सृजन किया था, उसमें इस भाषा का होना ज़रूरी था, अन्यथा वो जो कहना चाहती हैं वो अनकहा ही रह जाता। उपन्यास निम्न मध्यवर्गीय संयुक्त परिवार के गुरुदास लाल का है, जो अपने तीन बेटों बनवारी लाल, सरदारी लाल और गुजराली लाल और उनकी तीन पत्नियों क्रमशः सुहागवती, सुमित्रावंती और फूलवंती के साथ सुखपूर्वक रह रहे थे। इन तीनों ही बहुओं में सुमित्रावंती उर्फ मित्रो मुंहफट है। जो कुछ उसके मन में आता है वो बोलती है और इस बात की परवाह नहीं करती कि उसके सामने कोई बड़ा व्यक्ति खड़ा है, कोई छोटा है या हम उम्र है। इतना ही नहीं, वो अपने भावों को, चाहे वो मन के भाव हों या देह के भावनाएँ हों, वो उन्हें व्यक्त करने में संकुचित नहीं होती है। उसके पति इस बात से भयभीत रहते हैं। वो ये जानते हैं कि उनकी पत्नी रूपवती है और ना केवल रूपवती है, वो अपने रूप पर गर्व भी करती है और उसे अपनी आवश्यकताओं का पता भी है और वो उसे निसंकोच उसको बताती भी है। उनके पति जब इस बात को सहन नहीं कर पाते तो जब तब जब चाहे उन्हें एक आधे लात घूसे जाड़कर अपनी पौरुषता का परिचय भी दे देते हैं। मित्रों, अपने पति सरदारी लाल से अपनी आवश्यकताओं की संतुष्टि न होने के कारण निरंतर खींची रहती है, जलीकटी सुनाती है और जब वो जलीकटी सुनाने लगती है तो उसको अपनी भाषा पर भी आ, कंट्रोल नहीं होता। भाषा पर भी वो ये कहती है कि जो मेरे मन में आएगा मैं बोलूँगी, और कई बार उसकी भाषा इतनी अमर्यादित हो जाती है कि घर के बाकी के लोग या तो अपने कानों को ढक लेते हैं या कहते हैं कि भगवान भरोसे ये लड़की कैसे हमारे घर में आ गई।
मित्रों अपने पति के मित्रों के साथ हंसी मजाक करने से भी गुरेज नहीं रखती है। सरदारी को यह सब पसंद नहीं आता और इसी बात पर दोनों की कहा सुनी हमेशा होती रहती है। मित्रों मन से बुरी नहीं है, वो अपने पति से भी प्रेम करती है, अपने सास ससुर से, जेठ जेठानी से भी उसका उतना ही प्रबल स्नेह है। वह अपनी देवरानी फूलवंती के प्रति आक्रोश से भर उठती है, क्योंकि फूलवंती ना केवल सास के प्रति अपितु अपनी जेठानी के प्रति भी बुरे शब्दों का इस्तेमाल करती है। मित्रों सामने आ जाती है और कहती है, मैं तेरी जमदूती बस, तूने सास से टक्कर ली मैंने माना, पर जिसकी तू जूती बराबर भी नहीं अब उसकी इज्जत उतारने चली है। अरे चुपचाप ये गहने अंदर डाल ले, नहीं तो उनसे भी जाएगी। और इस प्रकार से वो अपने अधिकारों का प्रयोग करती है और घर परिवार में एक प्रकार से संतुलन स्थापित करने की कोशिश करती है। मरजानी उसको इसलिए कहा गया क्योंकि वो अपनी देह के प्रति जागरूक है, उसकी आवश्यकताओं को ना केवल समझती है, उसको मुखर रूप में बताती भी है और इसीलिए वो मरजानी अपनी देह की ताकत के कारण बनती है। ये दुनिया झूठ पर टिकी हुई है। यहाँ हर कोई व्यक्ति झूठ पर अपने संबंधों को टिकाने का प्रयास करता है। इसके ठीक उलट मित्रों स्पष्टवादिनी है, जो कुछ चाहती है बोलती है, कोई दो दोगलापन उसके जीवन में हमें नज़र नहीं आता। अगर वो किसी से रुष्ट है तो वो गुस्सा करेगी, अगर उसको किसी से प्रेम है तो वो उतनी ही सहजता के साथ अपने प्रेम का प्रदर्शन करने से भी पीछे नहीं हटती है। ऐसी दुनिया में मित्रों को समझना बहुत मुश्किल है और यही मुश्किल उसको बुरी लगती है और उसे लगता है कि उसका पति सरदारी उसे पूरी तरह से क्यों नहीं समझता, क्यों नहीं उससे वो संबंध स्थापित करता जिसकी वो चाहत रखती है। चाहे वो कितना ही तीखा बोले, कितना ही कड़वा बोले, पर बोलती हमेशा खरा ही है। अपने राह को राह होने की बात भी वो अपनी जेठानी को बड़ी सहजता के साथ, स्पष्टता के साथ कह देती है। इतना ही नहीं, वो कई बार अपने दुख को हंसी मजाक में उड़ाने की कोशिश करती है और उसे लगता है कि यदि वो बहुत अधिक मुखर होगी तो दूसरे लोगों को अपमान का अनुभव हो सकता है। उसे पता है कि जब उसकी जेठानी मातृत्व वहन करती हैं तो उनकी सास कितना प्रसन्न होती है।
सास उससे भी चाहती है कि वो माँ बने, जिससे उनके घर आंगन में बच्चे खेलें और वो दादी बनने का सुख प्राप्त कर सकें। मित्रों, उन्हें अपने मन से प्रश्न पूछती है कि जिद जान का ये कैसा व्यापार, अपने लड़के बीच डालें तो पुण्य और दूजे डालें तो कुकर्म, ऐसा कुकर्म जो समाज में कभी भी स्वीकार्य नहीं हो सकता। वह अपनी सास से बच्चे के लिए मन्नत मांगने के लिए भी मना कर देती है, क्योंकि उसे लगता है कि अम्मा जिस दाते का नाम लेती हो उसे किसने देखा, असली पैगंबर तो तुम्हारे बेटे ठहरे। और वो इस बात से इनकार नहीं करती कि वो भी माँ बनना चाहती है और चाहे तो वो पाँच छः क्या वो सौ कौरव तक पैदा कर सकती है, किंतु उसके लिए पति पत्नी के बीच में एक सौहार्दपूर्ण संबंध का होना अनिवार्य है। मित्रों, मरजानी केवल जैसा कुछ आलोचकों ने कहा कि इसके माध्यम से लेखिका ने केवल एक नारी देह को हमारे सामने रखने का प्रयास किया है, जबकि ऐसा नहीं है। ये यहाँ पर केवल देह प्रमुख नहीं है, यहाँ पर स्त्री की इच्छा अपने आप में प्रमुख है कि सदियों से जो स्त्री दबी हुई है, पुरुष वर्चस्व उसके ऊपर फैला हुआ है, वो अपनी इच्छाओं का दमन करती आ रही है। क्या स्त्री को अपने मन की भावनाओं को व्यक्त करना उसके लिए पाप है? इस बात को लेकर शायद Krishna Sobti चिंतित थीं और उन्होंने मित्रों के माध्यम से इस बात को हमारे सामने रखा है। Krishna Sobti की जो भाषा है वो अपने पात्रों के अनुसार चलती है। जहाँ कहीं उनके पात्र ग्रामीण परिवेश के हैं, उनके जो शब्दावली है वो ग्रामीण जो खुशबू है उसको अपने आप में लिए हुए है। उनका मानना है कि एक से मुखड़े और तेवर वाली भाषा में सोचना और लिखना मुझे उबाऊ लगता है। लेखक होने के नाते भाषा के रचनात्मक केंद्र में होने के बावजूद उसे ही अपना अतिक्रमण भी करना होता है। अपने को परे सरकाकर पात्रों के अनुरूप भाषा और मुहावरे को ढालना मात्र प्रयोग नहीं, लेखक की सार्थकता का एहसास भी देता है। किसी भी रचनाकार में ऐसा कर सकने की सामर्थ्य लेखक और पाठक दोनों के लिए सृजनात्मक संवेदन का विस्तार करती है और अपनी इस उक्ति के माध्यम से ये बताने का प्रयास किया है लेखिका ने कि उनकी भाषा में हमें यही सहजता, यही प्रवाह नज़र आता है। उन्होंने पात्रानुकूल भाषा, मुहावरे और शैली का प्रयोग किया है। अपने अगले वक्तव्य में मित्रों, हम उनके एक और बहुचर्चित उपन्यास जिंदगी नामा के विषय में चर्चा करने का प्रयास करेंगे। नमस्कार। मित्रों, उन्नीस सौ उनासी में प्रकाशित Krishna Sobti का बहुचर्चित उपन्यास जिंदगी नामा उनकी महाकाव्य औपन्यासिक कृति है, जो प्रकाशित होते ही बहुचर्चित, विवादित, लोकप्रिय तो हुई ही, इसके अतिरिक्त उसे साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत भी किया गया। जिंदगी नामा का अर्थ है जीवन की गाथा, जीवन की कथा। इसके उपशीर्षक जिंदा रुख का अर्थ है जीवित पेड़। दोनों ही शीर्षक प्रतीकात्मक होने के कारण अपने अंदर एक गहरी अर्थवत्ता को लिए हुए हैं। वस्तुतः यह शाहों और अविवाद विभाजित पंजाब का जो कथा है उसको अपने पाठकों के सामने लेकर आता है।
जिंदा रुख उस सांझी संस्कृति का प्रतीक है जो विभाजन से पहले अपनी पूरी सुंदरता और समग्रता के साथ खिला, फूला और विकसित हुआ। यहाँ पर ग्रामवासियों की सुरक्षा और शीतलता को यह सांझी संस्कृति पूरी तरह से अपने अंदर समेटे रही। उपन्यास के दूसरे खंड के कुछ अंश उस समय बहुवचन पत्रिका और उसके उपरांत हंस में प्रकाशित हुए, जिसमें उन्नीस सौ सत्तावन की त्रासदी और इस जिंदा रुख को निर्ममता के साथ चीरे जाने का वर्णन मिलता है। रचनाकार का दृष्टिकोण और उसकी विचारधारा उसकी कृति को निर्धारित रूप प्रदान करती है। कृष्णा जी की दृष्टि उनके उपन्यास में हमें आद्यंत नजर आती है। अपने इस उपन्यास के लगभग साढ़े सात प्रारंभिक पृष्ठों में कृष्णा जी ने इतिहास से संबंधित अपनी मान्यताओं को एक कविता के कुछ अंशों के माध्यम से साझा किया है। कविता के अंश हैं, इतिहास जो नहीं है और इतिहास जो है, वह नहीं जो हुकूमत की तख्तगाहों में प्रमाणों और सबूतों के साथ ऐतिहासिक खातों में दर्ज कर सुरक्षित कर दिया जाता है, बल्कि वह जो लोकमानस की भागीरथी के साथ-साथ बहता है, पनपता और फैलता है और जन सामान्य के सांस्कृतिक पुख्तापन में जिंदा रहता है। मित्रों, जन सामान्य की सांस्कृतिक पुख्तापन यही वह मुख्य बीज है जो हमें संपूर्ण उपन्यास में अपनी जड़ें फैलाए हुए दिखाई देता है। इसके बाद उपन्यास के सारे पृष्ठों में पंजाब के गांव डेरा जट्टा और वहां की लोक संस्कृति को पूरी शिद्दत के साथ, सजीवता और यथार्थता के साथ लेखिका ने उपस्थित किया है। चेनाब, झेलम की पंजाब की संस्कृति, वहाँ का की पृष्ठभूमि, वहाँ का इतिहास, उसके साथ-साथ परिश्रमी कृषक, उस संस्कृति में जितने भी त्योहार मनाए जाते थे, चाहे वो लोहड़ी हो, बैसाखी हो, उनके विषय में, वहाँ के पंच दरियाओं के सुंदर चित्र, इन सब को बहुत मनोयोग के साथ लेखिका ने अपने इस उपन्यास में समेटा है।
लेखिका उत्पीड़ितों की पक्षधर कभी भी नहीं रही। वो शोषकों के हमेशा विरोध में हमें दिखाई देती हैं। उन्होंने किसी भी जनतांत्रिक विरोध, आचरण, अन्याय के सामने कभी भी घुटने नहीं टेके। मौन रहकर नहीं, उन्होंने खुलकर उनका विरोध करना स्वीकार किया। उनका मानवतावादी दृष्टिकोण सिख धर्म के धर्म गुरुओं से प्रभावित रहा है। इसका साक्षी है उपन्यास के आदि और अंत में गुरु गोविंद सिंह की फारसी उक्ति जो उन्होंने अपने पत्र में औरंगजेब को लिखी थी, जिसका तात्पर्य था, जब दूसरे सब रास्ते कारगर ना हों तो जुल्म के खिलाफ तलवार उठाना जायज़ है। और ये बात ना केवल लेखिका ने अपने उपन्यास में अंकित की है, उन्होंने अपने जीवन में भी इसे उतारा है। लेखिका हिंदू, सिख, मुसलमान के परस्पर प्रेम और सौहार्द से उपजी सांझी संस्कृति को महत्व देती हैं, जिसमें सब मिलजुल कर रहते थे, शादी ब्याहों में हँसी मजाक करते थे, तीज त्योहारों में मिलजुल कर उल्लास से उसे मनाते थे, एक दूसरे के घर में जाकर लोहड़ी मांगना या एक साथ खाना बनाना, खाना खाना, ये सब उस संस्कृति का एक अंग था। लेखिका ने अविभाजित पंजाब के गुजरांवाला गांव के डेरा जट्टा को अपना वर्ण विषय शायद इसलिए बनाया है क्योंकि यह लेखिका की जन्मभूमि थी। वहाँ लेखिका का बचपन बीता था। वो इस संस्कृति से जुड़ी हुई थी। उन्होंने इन त्योहारों को मनाया था। वहाँ के लोगों के साथ, उनकी सद्भावनाओं के साथ, प्रेम के साथ उन्होंने अपना बचपन बिताया था और इसलिए उसका चित्रण उन्होंने अपने उपन्यास में बहुत खूबसूरती के साथ किया है। 1907 और 1915 के मध्य जो घटनाएँ घटित हुईं, जिसमें बंग भंग, बंग ऐक्य, मदन लाल ढींगरा को इंग्लैंड में मृत्युदंड और पगड़ी संभाल जट्टा गीत के रचयिता लालचंद फलक को अंग्रेजों द्वारा दी गई फांसी और प्रताड़नाएँ तथा गांधी जी का दक्षिण अफ्रीका में हुआ प्रतिरोध, इन सबको लेखिका ने बहुत सहानुभूति और सुंदरता के साथ अपने इस उपन्यास में वर्णित किया है। इसके साथ ही उन्होंने क्रांतिकारियों और उनके द्वारा दी गई शहादतों का भी अंकन किया है। वे कहीं पर भी कृत्रिमता या बनावट को अपने उपन्यास में स्थान नहीं देती हैं। ऊंच नीच की भावना से रहित उनका मन जिस भावाभिव्यक्ति को व्यक्त करने के लिए मचलता है, उसे वो सीधी सपाट भाषा में अपने पाठकों के साथ साझा करती चलती हैं। जिंदगी नामा उपन्यास का मूल विषय अविभाजित पंजाब की सांस्कृतिक धरोहर को अपने पाठकों के साथ साझा करना था, किंतु लेखिका ने उपयुक्त चित्रण को और गहराई देते हुए वहाँ की साझा संस्कृति की दैनिक जो गतिविधियाँ थीं, जो चौपालों में होने वाली विभिन्न विषयों पर चर्चाएँ हुआ करती थीं, बहसें हुआ करती थी, उनकी प्रतिक्रियाएँ थीं, इसके साथ-साथ स्वाधीनता संग्राम और देश प्रेम की भावनाएँ जो लहर ले रही थी और कुछ व्यक्तियों के साहसिक काम किस तरह से युवाओं को प्रेरित कर रहे थे, इसके साथ ही उन्होंने तदयुगीन समाज में शाहों के बढ़ते हुए जो प्रभाव है उसको भी अपने उपन्यास में स्थान दिया है। शाह उस समय के अ, समाज में अपना एक महत्वपूर्ण स्थान रखते थे और अ, उनके प्रेम प्रसंग, उनके अत्याचार, वो किस प्रकार से लोगों के ऊपर अपना एक दबदबा बनाए रहते थे, कोई उनका विरोध नहीं करता था, इसका बहुत यथार्थ चित्रण उन्होंने इस उपन्यास में अंकित किया है। उन्होंने आ, ये बताया कि क्योंकि ये स- समाज उनके बचपन से जुड़ा हुआ था, इसलिए वो उसके साथ एक गहरा लगाव अनुभव करती हैं, किंतु स्मृतियों के माध्यम से उन्होंने उस समय की घटनाओं को अंकित करने का प्रयास किया है। इसलिए यदि हम देखें तो इसमें कई घटनाओं में पूर्वापर क्रम हमें दिखाई नहीं देता, क्योंकि स्मृतियाँ कभी भी क्रम से हमारे दिमाग में नहीं आती हैं। जब जब जो जो स्मृति आई उसको उन्होंने सुंदरता के साथ चित्रित करने का प्रयास किया है। डेरा जट्टा गांव में जाट, मुसलमान, कारीगर, फौजी और निम्न जाति के लोग अपने अपने स्तर और कार्य के अनुरूप रहते थे, किंतु सबसे अधिक प्रभुत्व या धन संपन्न लोग शाह परिवार वाले थे और पूरे के पूरे समाज के ऊपर उनका एक प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है।
उस गांव में केवल वो मूलधन के रूप में सौ रुपये लेकर आए थे, किंतु साहूकारी के पेशे के कारण और अपनी कुशाग्र बुद्धि के कारण उन्होंने जल्दी ही पूरे गांव पर अपना प्रभाव जमा लिया और वो सबसे अधिक समृद्ध बन गए। रूप, रंग, व्यवहार, शिक्षा के कारण वो गांव के अन्य लोगों से बेहतर साबित हुए। ऊपरी सतह पर यदि हम देखें तो शाह परिवार के प्रत्येक सदस्य में हमें सद्भावना, सांप्रदायिक भेदभाव से मुक्त होना, करुणा, सदाशयता, विनम्रता आदि भाव दिखाई देते हैं। किंतु यह सतह जमीन की ऊपरी सतह की तरह है। अंदर से यदि हम देखें तो इनमें कपट भावना, शोषण की प्रवृत्ति, छीना झपटी, स्वार्थ हमें दिखाई देता है। शाह परिवार में बड़ी शाहनी अपने पुत्र को दूसरों के प्रति सद्भाव रखने की एक आ, शिक्षा देती हैं, किंतु इसे हम ये कह सकते हैं कि पर उपदेश कुशल बहुतेरे, क्योंकि पुत्र को तो शिक्षा दी जाती है, किंतु जब वो कार्य रूप में स्वयं आचरण करती हैं तो इस शिक्षा को भूल जाती हैं। बड़े शाह और राबिया के रागात्मक संबंधों को भी वह आ, अपनी स्वीकृति नहीं दे पाती, किंतु उसका खुलकर विरोध भी नहीं करती हैं और इसे एक सामंती व्यवस्था का रूप धारण कर अपने मन को संतुष्ट करने का प्रयास करती हैं। तारिक शाह विधवा ब्राह्मणी का अपहरण कर लेते हैं और गणपत शाह विधवा चाची मेहरी को सरेआम अगवा कर लेते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि ऊपर से जो शाह परिवार के पुरुष हैं, चाहे लोगों के साथ कितनी ही सद्भावना दिखाएं, किंतु जहाँ कहीं वो गुणवान और सुंदर स्त्री को देखते हैं, उनके प्रति अनाचार करने से बाज नहीं आते। इसी प्रकार से वो ग्रामीण कृषकों को भी कम पैसे पर ब्याज, कम ब्याज पर, कम पैसे पर वो रुपया उधार देते हैं, किंतु वो किसान अपनी पूरी मेहनत से जीवन पर्यंत अपने इस कर्ज को चुकाने का प्रयास करता है, किंतु मूलधन तक कभी नहीं पहुंच पाता। गांव वाले जितनी मेहनत अपनी ज़मीन पर करते हैं, जितना पसीना बहाते हैं, वो सब व्यर्थ चला जाता है, क्योंकि उनकी अपनी ज़मीन भी अपनी नहीं होती, वो शाह अपने कब्जे में ले लेते हैं। शाह का जो जीवन है वो दुरंगा जीवन हमें दिखाई देता है।
ऊपर से वो बहुत अधिक प्रेम से मिलते हैं, दूसरों के प्रति एक सद्भावना की बात रखते हैं अपने मन में, लोगों में आ, खाना वितरण करते हैं, अपनी चौपालों में सद्भजन करते हैं, किंतु अंदर ही अंदर वो इस बात की टोह रखते हैं कि मैं किस किसान को दबा सकता हूँ, कि, किसकी ज़मीन को मैं हड़प सकता हूँ। द्रौपदी के चीर की तरह किसानों का ब्याज कभी खत्म नहीं होने देते। इस प्रकार से गांव की अधिकांश भूमि पर उनका आधिपत्य स्थापित हो जाता है और वो गांव के सबसे अधिक संपन्न व्यक्तियों में गिने जाते हैं। ब्रिटिश सरकार के हिमायती होने के कारण वो जब तक बाहर से आए हुए लोगों का स्वागत सत्कार करते हैं, उन्हें खाने पर न्योता देते हैं। गांव की चौपाल उनके ही घर में लगती है, जिसमें वर्ष में दो बार सबको मुफ्त में भोजन कराया जाता है। इतना ही नहीं, दिखाने के लिए वो कुछ विरोधियों के कर या लगान माफ़ करने की उद्घोषणा भी करते हैं और इस प्रकार से अपने आ, कार्यों के प्रति जो विरोध के स्वर थोड़े बहुत उठते उन्हें दिखाई देते हैं, उन्हें भी शांत करने की कोशिश करते रहते हैं। आशिक मिजाज हैं और इसीलिए अपनी पहली पत्नी गौरवा की मृत्यु के पश्चात दूसरी शादी करने से भी परहेज नहीं करते, किंतु जब दूसरी पत्नी से भी उन्हें संतान सुख की प्राप्ति नहीं होती है तो वो तीसरा विवाह करने के बारे में सोचने लगते हैं। दैव योग से बड़ी शाहनी लाली पुत्र को जन्म देती हैं और इस प्रकार से तीसरा विवाह करने का उनका स्वप्न भंग हो जाता है। किंतु वे आलिये की सुंदर पुत्री राबिये के प्रति अपने आकर्षण को अंत तक भूल नहीं पाते। एक बार जब राबिया नदी में डूबने लगती है तो वो उसे बचाते हैं और इस उपक्रम में खुद बीमार हो जाते हैं। अपनी मृत्यु से पूर्व वो राबिया को शाही बनाने से भी संकोच नहीं करते और इस समय उनकी पत्नी बड़ी शाहानी को भी राबिया को स्वीकार करना पड़ता है। किंतु राबिया नदी में डूबकर अपने प्राण दे देती है और इस प्रकार से मानो शाह के प्रति अपने समर्पण की उद्घोषणा कर देती है। छोटे शाह काशीराम का प्रारंभिक जीवन भी अपने बड़े भाई की तरह कृषकों का शोषण करने में या आशिक मिजाजी में बीतता है। दो पुत्रों के पिता और विवाहित होने के पश्चात भी बहुत समय तक उनके जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आता, किंतु बाद में उनके अंदर आध्यात्मिक बुद्धि जागृत होती है। वो कृषकों के प्रति होने वाले अत्याचारों के प्रति ग्लानि से भर उठते हैं और उन्हें मुफ्त दवाएँ देकर उनकी सेवा करते हैं और अपने बड़े भाई को भी ऐसा करने का आ, एक सलाह देते हैं, उन्हें कहते हैं कि तुम्हें भी ऐसा करना चाहिए। Krishna Sobti ने अपने इस उपन्यास में एक जगह पर यह संकेत दिया है कि अनाचार, अत्याचार और शोषण की नींव पर टिकी हुई यह शाहों की व्यवस्था का भी अंत होना अवश्यंभावी था और ऐसे ही समय में एक दिन उनके प्रति उठने वाले जो छोटे-छोटे विरोध थे वो गहराने शुरू हो गए। लोगों को उन अपने प्रति होने वाले अनाचारों और अत्याचारों का हिसाब लेना था। वो खुलकर सामने आए और अपनी बातों को उन्होंने कहना शुरू किया। इसी संदर्भ में फरमान अली के हृदय का दंश भी उसकी उक्तियों से स्पष्ट दिखाई देने लगा। शाहों की मलकियत लाल बहियों में और हमारी अपने वजूदों में। शाह जितना हाथ फैलाए उनका और जट जितना पसीना बहाए सो उसका। इस प्रकार हम देखें तो चक्राकार गति से बहुत सारी कहानियाँ अंतर्भुक्त होकर इस उपन्यास में हमारे सामने आती हैं, किंतु कहीं-कहीं हमें इस पूरे के पूरे उपन्यास का कथात्मक रूपबंध ढीला नजर आता है। संभवतः इसका कारण एकमात्र यही है कि लेखिका ने गांव डेरा जट्टा को छोड़ने के एक लंबे अंतराल के बाद इसकी कथा वस्तु को अपने उपन्यास का विषय बनाया है और इसलिए स्मृतियों के माध्यम से इकट्ठा किए हुए घटनाओं को एक साथ एक क्रम में उपस्थित करना उनके लिए संभव नहीं था। कहीं-कहीं उपन्यास में बहुत अधिक खंड चित्र दिखाई देते हैं और ऐसा लगता है मानो चित्रों का एक एल्बम ही पाठकों के सामने उपस्थित हो गया हो। करीब 80 ऐसे चित्र हैं जिनकी तिथियों का उल्लेख हमें नहीं मिलता। इनमें 55 चित्र शाहों की हवेली, चौपाल और उसमें होने वाली गोष्ठियों, शाहों की गतिविधियों, उनकी जीवन शैलियों से संबंधित हैं, किंतु उन्हें छोड़ना लेखिका के लिए असंभव इसलिए था क्योंकि वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मुख्य कथा के साथ जुड़े हुए दिखाई देते हैं। मुख्य कथा यद्यपि सीमित है, किंतु फिर भी ग्रामीण परिवेश के बहुत सारे चित्र इस उपन्यास में हमें दिखाई देते हैं।
सौतों की जलन, कत्ल, डकैती, दंगा फसाद, नूरी शीरी की प्रेम प्रसंग, विधवा ब्राह्मणी और अवैध मातृत्व, नट कजरों के खेल तमाशे, प्लेग की बीमारी, महामारी, विप्लव, गांव में फैला हुआ अंधविश्वास, आर्य समाज का बढ़ता हुआ प्रभाव और इस सब के साथ साथ समाज में पुरुषों का वर्चस्व, इन सब के चित्र इस उपन्यास में लेखिका ने उभारे हैं। जिंदगी नामा में पात्रों का प्राचुर्य दिखाई देता है। केंद्रीय पात्र यद्यपि जट्टा गांव है, किंतु जो उसमें रहने वाले लोग हैं वो उस गांव की गतिविधियों को अपने कार्यकलापों के माध्यम से एक इंद्रधनुषी रंग देते हैं। व्यक्ति पात्रों के स्थान पर टाइप्ड, स्टीरियोटाइप्ड या वर्गीय पात्र हमें ज़्यादा दिखाई देते हैं, चाहे वो कृषक हों, फौजी हों, पुलिस अफसर हों, आशिक हों या डाकू, सभी के सभी अपने वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं और उसके अनुसार ही आचरण या कार्य करते दिखाई देते हैं। कोई भी पात्र कथानक से अलग थलग दिखाई नहीं देता, वो कथानक का एक अंग बनकर हमारे सामने आता है। प्रारंभिक काव्यात्मक उक्ति में आए जीवंत बिंब पंजाब के परिवेश को साकार करते हुए कई सारे चित्र लेखिका ने उपस्थित किए हैं, जिनमें चेनाब जेहलम की धरती का माँ के रूप में उपस्थित होना, मीठी मीठी धूप, ठंडी सुहानी हवाएं, भरी गदराई देहें, घी रची मोटी मोटी रोटियां, इसके साथ ही बड़े लाला के घर में प्रसाद के रूप में पंजीरी का वितरण, गांव के घरों में कथा का सुनना सुनाना, लोहड़ी मांगना, त्रिंजन लगाना, गुरुद्वारे की गुरबाणी का गायन और पुत्र प्राप्ति के लिए शाहानी का बाबा फरीद के दरबार में मन्नत मांगना और इसके साथ ही अंधविश्वास के कारण शाह की पहली पत्नी के मृत्यु के उपरांत उसको गोटे वाले जोड़े और नाक में सोने का लौंगड़ा पहने हुए देखना भी अपनी पूरी सजीवता के सामने साथ उपस्थित हुआ है। 1907 और 15 के मध्य की सभी सामाजिक और राजनीतिक घटनाओं को ये उपन्यास अपने में समेटे हुए है और वहाँ के परिवेश का पूरी संपूर्णता के साथ इसमें अंकन हुआ है। लेखिका ने हिंदू, मुस्लिम, सिख संप्रदायों के सभी त्योहारों और परिवेश को पूरी सजीवता के साथ अंकित किया है और इस अंकन में उन्होंने सतर्कता बरती है।
परिवेशांकन में लेखिका ने पूर्ण या अर्ध विराम का प्रयोग ना कर कर दृश्यों की योजना की है, जिससे कथा में चित्रात्मकता आई है। परिवेश को जीवंत बनाने के लिए भाषा का अपना एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। विवेच्य उपन्यास में भी गुजरांवाला की देहाती भाषा का मेल अविभाजित पंजाब की छह आंचलिक भाषाओं में से एक पंजाबी के साथ इस प्रकार से किया गया है कि दोनों को अलग करना संभव नहीं है। पंजाबी शब्दों का इसमें बाहुल्य हमें दिखता है और ये बाहुल्य इतना अधिक है कि पंजाबी ना जानने वाले और इसके साथ ही जानने वालों के लिए भी कई बार भाषा क्लिष्ट बन गई है। डॉक्टर भीष्म साहनी ने यद्यपि इस उपन्यास की भाषा में धरती की सोंधी सोंधी गंध का अनुभव किया है, किंतु फिर भी उनका मानना है कि इसकी भाषा पंजाबी ना जानने वालों के लिए क्लिष्ट है। अज्ञेय जी ने तो एक स्थान पर यहाँ तक कह दिया था कि जब यह उपन्यास जिंदगी नामा Hindi में लिखा जाएगा तब मैं इसे पढ़ लूँगा। अपने प्रति इस प्रकार के आरोपों का उत्तर Krishna Sobti ने अपने एक साक्षात्कार में दिया है। उनके अनुसार जिंदगी नामा की भाषा और उसके संवाद की भावाभिव्यक्ति में जिंदगी नामा के वातावरण, काल, धरती और लोक की गंध को अगोचर और अमूर्त को उसकी समग्रता में संजोने के लिए वहाँ के डिक्शन को, संवाद को सुरक्षित रखना ज़रूरी था। लोक के भाषाई संस्कार अपनाकर ही उसे भाषा में बरकरार रखा जा सकता था। वस्तुतः जिंदगी नामा की भाषा ग्रामीणों की भाषा है, ग्रामीण समाज की भाषा है और इसलिए हमें वहाँ की शब्दावली का उपयोग करना ज़रूरी लगता है। अगर इस तरह के उपयोग से लेखिका अपने आप को बचाती तो शायद जिंदगी नामा जिस खूबसूरती के साथ अपने पाठकों के सामने उपस्थित है वो उतना प्रभाव अंकित ना कर पाता। लेखिका ने पात्रों के परिवेश या पात्रों की स्थितियों के अनुसार शब्दावली में यथास्थान परिवर्तन भी किया है, जैसे कोर्ट कचहरी, पुलिस, प्रशासन या मुस्लिम छात्रों द्वारा उन्होंने उर्दू शब्दावली का प्रयोग कराया है।
पंजाबी लोकगीतों का भी उपन्यास में पुरजोर समर्थन किया है, किंतु उसके साथ ही वहाँ पर Hindi के छौंके भी लगाए गए हैं। किंतु इससे संपूर्ण उपन्यास की कलात्मक कलात्मकता में कहीं पर भी अंतर नहीं दिखाई देता। भाषा कथ्य के अनुसार प्रवाहमयी है और उसे अपनी समग्रता के साथ उपस्थित करती है। कह सकते हैं कि ज़िंदगी नामा पंजाब की पूरी जीवन की कथा को और पंजाब के भी गांव डेरा जट्टा के जीवन को अपने पाठकों के सामने समग्रता के साथ उपस्थित करने में सफल रही है। डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी ने बहुत सुंदर ढंग से इसकी विवेचना करते हुए लिखा है कि ज़िंदगी नामा मूलतः किसी कवि मन की रचना है। इसमें इतनी अछूती मार्मिक उपमाएं हैं कि प्रथम कोटि का कवि ही वैसा प्रयोग कर सकता है। मित्रों, यदि हम संपूर्ण रूप से Krishna Sobti के साहित्य पर अपनी दृष्टि डालें तो हमें लगेगा उन्हें उन्हें अपने समाज के प्रत्येक पक्ष का, प्रत्येक कोने का हमें परिचय दिलाया है। चाहे वो ए लड़की हो, समय सरगम हो, या फिर मित्रों मरजानी, जिंदगी नामा एक, या फिर उनका आप आ, हम हशमत एक दो तीन जो उनके रेखा चित्रात्मक संस्मरण हैं उन पर अपनी दृष्टि डालें, सब में हमें कृष्णा जी की संपूर्णता दिखाई देती है, उनकी विचारों की संपूर्णता हमें दिखाई देती है। और इसलिए Hindi कथा साहित्य में के में महिला लेखिकाओं में यदि हम देखें तो Krishna Sobti जी का साहित्य एक महत्वपूर्ण साहित्य है जिसे हर Hindi के विद्यार्थी को पढ़ना ज़रूरी हो जाता है। धन्यवाद।
और इसी हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. Ruchira Dhingra जी को, जिनके ज़रिए आज हमें एक बार फिर Krishna Sobti जी की रचनाओं के बारे में चर्चा करने का मौका मिला। और हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी मित्रों ने ध्यानपूर्वक इस लेक्चर को सुना होगा। और अगर आप चाहते हैं कि आप इस लेक्चर को दोबारा सुनें तो बताना चाहेंगे कि जल्द हम इस लेक्चर को आप सभी के लिए यूट्यूब पर अपलोड करेंगे। और लेक्चर को देखने के उपरांत अगर आपके मन में कोई भी जिज्ञासा उत्पन्न हो या फिर अगर आप प्रश्न पूछना चाहते हैं और कोई जानकारी चाहते हैं Krishna Sobti जी के बारे में, तो हम चाहेंगे आप हमें ज़रूर लिख भेजें। हमारी ईमेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. हम आपके प्रश्नों के जवाब देंगे जब अगली बार Dr. Ruchira Dhingra हमारे स्टूडियो पहुंचेंगे। तो आप सभी से यही अनुरोध है, हमें देखते रहें और निरंतर हमें लिखते रहें। आपकी प्रतिक्रियाएं, आपके सुझावों का स्वागत है। आप सभी से पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार रुचिरा जी।
नमस्कार।